नेक्स्ट कोशिन बिटा हमारा सही वाक्यों के सामने सही का तथा गलत वाक्यों के सामने गलत का निशान लगाईए तो पहला हमारा क्या है हिंदी वर्ण माला में वर्णों की संख्या बावन होती है देखो, ग्यारा तो हमारे क्या हो गए? स्वर हो गए, तेतिस क्या हो गए? वेंजन हो गए, अब दो जो है हमारे उत्सिप्त वेंजन हो गए, दो जो है हमारे आगत हो गए, ठीक है? और चार हमारे जो है संयुक्त वेंजन हो गए, तो टोटल कितने हो गए? बावन, चावाल लेवे उसम वेंजन हैं ये क्या है गलत ये क्या है अंतस्त वेंजन है भाश्या की सबसे छोटी काई वरण कहलाती है सही है अंग और अह अयोगवा कहलाते हैं ये क्या है सही है अक्षेत्रे गय और संयुक्त वेंजन नहीं होते नहीं आ गया बिटा ये संयुक्त वेंजन होत अब है निमलिक संयुक्त वैंजनों वे दवीतव वैंजनों को अलग-अलग करके लिखे तो यहां कुछ शब्द दिये गए हैं इन में से हमने संयुक्त और दवीतव वैंजन छाटने हैं तो दवीतव वैंजन कौन से होते हैं जहां एक वर्ण जो है दो बार आ जाए जैसे कच्चा है पत्ता है लड्डू है ये सारे क्या होते हैं दूइत वेंजन तो कच्चा च्रह दो बारा गया क्या हो जाएगा सन्युक्त वेंजन कक्षा, अक्षा त्रय गय और श्रय ये हमारे क्या होते हैं संयुक्त वेंजन होते हैं, इन्हें हम क्या कहते हैं संयुक्त वेंजन, तो ये अब इनसे बनने वाले जो शब्द हैं उनको हम कहां रखेंगे संयुक्त वेंजन में कक्ष्या, श्रेमेक, त्रिशूल, क्या हो जाएंगे, सिन्युक्त वेंजन, अब पत्ता, डबलते आ गया, तो पत्ता क्या हो जाएगा, आपका, दवीतव, पक्का, दवीतव वेंजन, शिक्ष्या, अक्ष्या आ गया, तो क्या हो जाएगा, सिन्युक्त वेंजन, अग्यान, अन ने दो बार आ गया क्या हो जाएगा दवीतो मक्का क्या दो बार आ गया तो क्या हो जाएगा दवीतो अब ग्यानी गया गया और शत्रिय में अक्षय आ गया तो ये क्या हो जाएंगे सैयुक्त वेंजन अब आपकी जो है नीचे पिक दी गई है रंग भरिये तो यह आपको जो है इंदर धनुष बनाना है इंदर धनुष देखा है ना साथ रंग एक दो तीन चार पांच छे और साथ तो आपको यहाँ पर इंदर धनुष के रंग भरने हैं इंदर धनुष बनाना है और सुंदर सुंदर से कलर भर कर जो है अच्छी सी इ जो मेरे पास स्किप्पिक लेकर बेजना यह आपका काम कंप्लेट हो गाया जो आपका थस्वे को टेस्ट होगा वो चैप्टर two वर्ण विचार का होगा इसलिए मैंने आज पहले आपको वर्ण चार की जो है exercise करवाई है exercise आपकी complete होगी किसी को कोई problem है तो बच्चा जो है personal call करके या WhatsApp पर पूछ सकता है